नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही बहुत ही मज़ेदार सा, टेस्टी सा हरी मूंग दाल का पुलाव। आपने कई तरह के पुलाव खाए होंगे, ये हरी मूंग दाल का पुलाव खाकर ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। हेल्दी है, कुकर में बना है, काफ़ी झटपट से बन जाता है। ऐसे आप ऐसे ही खाएं, अचार के साथ खाएं, दही के साथ, रायते के साथ, बहुत ही टेस्टी लगेगा। एकदम आप देख सकते हैं कितना खिला खिला बना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हरी मूंग दाल का पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर छन्नी ले ली और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक कटोरी हरी मूंग दाल, आप देख सकते हैं। और इसी कटोरी से हम एक कटोरी इसके अंदर चावल डाल देंगे। मैंने यहाँ पर रेगुलर जो छोटे चावल आते हैं वो इस्तेमाल किए हैं। आप चाहे तो जो आपके घर पे होते हैं चावल इस्तेमाल वही करें। दोनों को मैंने अच्छे से मिला लिया। अब दो से तीन पानी से हम अच्छे से इसे वॉश कर लेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे। उसके बाद मैंने गैस को ऑन कर लिया है। इसके ऊपर हम कुकर रख देंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच जितना तेल। जैसे ही गर्म हो जाएगा, एक दालचीनी के टुकड़े को मैंने तोड़कर डाल दिया है, दो लौंग डाल दी है, एक साबुत लाल मिर्ची को तोड़कर डाल दिया है, एक चम्मच जीरा डाल दिया है। यहाँ पर मैंने आठ से दस लहसुन की कलियाँ ली थी जिसे मैंने काट लिया, वो भी डाल दी और इस सबको हम भूनेंगे। लहसुन हल्की से इस तरह से भुन जाए तो इसके अंदर हम डालेंगे दो कटे हुए बारीक वाले प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्ची और इन सबको भी हमें भूनना है। प्याज को एकदम लाल होने तक नहीं, बस हल्का गुलाबी इस तरह से हो जाए ना तब तक ही भूनिएगा। उसके बाद एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इन सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। मसाले और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मसालों को मैंने अच्छे से इसके अंदर मिला लिया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चार कटोरी पानी। जिस कटोरी से हमने ये हरी मूंग दाल और चावल लिए थे उसी कटोरी से मैंने चार कटोरी पानी डाल दिया है। अब ये वॉश किए हुए चावल और हरी मूंग दाल डाल देंगे और इसे एक बार इस तरह से अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर मिलाने के बाद हम कुकर का ढक्कन दे देंगे और इसे हम तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन सीटी इसमें आ चुकी है और हमें गैस को बंद कर लेना है और पूरा प्रेशर ख़त्म हो जाए ना उसके बाद ही हम इसे खोलेंगे। तो यहाँ पर पूरा प्रेशर ख़त्म हो गया है, तो अब हम ढक्कन को खोलेंगे और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है, काफ़ी बढ़िया खुशबू आ रही है। और देखिए कितना खिला खिला बना है। जो जो मैंने जितना मेज़रमेंट बताया है उस हिसाब से बनाएंगे तो आप भी इतना खिला खिला हरी मूंग दाल का पुलाव बनाकर तैयार करेंगे। इसे आप दही के साथ खाएं, रायते के साथ, अचार के साथ, या फिर ऐसे ही घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। तो इसे ट्राई कीजिए मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ। Thank you for watching.